नमस्कार बच्चों, आपका स्वागत है। मैं हूँ P C VERMA और आज हम देखेंगे स्वतंत्र भारत लोकतंत्र और राजनीतिक संस्थाओं की कार्यप्रणाली। पहले हमने देखा है कि किस प्रकार से देश से जमींदारी व्यवस्था समाप्त की गई और हिंदू कोड बिल पास किया गया, तो उसमें अलग-अलग तरीके से अलग-अलग चीज़ें चली। और आज हम देखेंगे कि किस प्रकार से हमारे देश में राज्यों का पुनर्गठन हुआ और किस प्रकार से विकास की योजनाओं की कार्यप्रणाली रूपरेखा रखी गई और किस प्रकार से देश का विकास हुआ। चूँकि बच्चों हमने पहले देखा है कि जो देश है वो जब अंग्रेजों का शासनकाल था तो वे अपनी व्यवस्थाएं अपने हिसाब से रखते थे। चूँकि उनका मुख्य कार्य था धनोपार्जन करना, संपदाओं का उपार्जन करना, और इस प्रकार से उन्होंने अपनी व्यवस्था बना रखी हुई थी। तो जब देश आज़ाद हुआ तब ये चीज़ें बहुत ज़्यादा विकट हो गई कि किस प्रकार से प्रदेश बनाए जाए। चूँकि उस समय पे देश का विभाजन हुआ था और धर्म के आधार पे हुआ था, ये निश्चित बात है कि धर्म के आधार पे देश का विभाजन किया गया था। तो जो देश के नेता थे उस समय ये सोचते थे कि यदि अभी राज्यों को बांटा जाए, एक तरह से आप समझ सकते हैं कि जैसे देश है बहुत बड़ा है, मान लीजिए पूरा देश है तो इसका क्षेत्रफल बहुत बड़ा है, इसका संचालन करना, कार्य संभालना और अलग-अलग चीज़ों के लिए अलग-अलग स्थानों पर देखना, चूँकि एरिया बहुत बड़ा है तो ये विचार किया गया कि क्यों ना इसे इस तरह से कुछ टुकड़ों में बांट दिया जाए। अर्थात देश जो है, पूरा राष्ट्र जो है, अब ये ऐसा तो नहीं है कि ये स्ट्रक्चर बना हुआ है और आप इसे बांट देंगे। क्योंकि देश जो है बहुत बड़ा है, अलग-अलग भौगोलिक परिस्थितियां हैं, नदियां हैं, पर्वत हैं, पेड़ है, पहाड़ है, पूरी भौगोलिक स्थिति बहुत अलग-अलग है। तो आप इसे इस तरह से नहीं बांट सकते। चूंकि राष्ट्र बहुत बड़ा है तो कौन से राज्य, कितनी बड़ी सीमा होगी, कैसा उसका प्रचार होगा, ये बहुत बड़ा समस्या था। चूंकि धर्म के आधार पे बढ़ चुका था देश, तो उस समय पे जो लोग थे उनके मन में ये भी था कि चूंकि ये एक मान्यता थी कि जहाँ पे बोलियां जैसे भाषाएं जो हैं, भाषाओं के आधार पे, अर्थात एक भाषा बोलने वाले एक राज्य, दूसरी भाषा बोलने वाले दूसरे राज्य, इस प्रकार से एक कॉन्सेप्ट था कि भाषा के आधार पे वर्गीकरण कर दिया जाए, राज्य बना दिए जाएं। लेकिन इसमें एक परेशानी ये भी थी कि यदि भाषा के आधार पे किया जाता तो भाषाओं के बीच भी आपस में वैमनस्य हो जाता, क्योंकि एक भाषा बोलने वाले एक प्रदेश पे, दूसरी भाषा बोलने वाले दूसरे प्रदेश पे। और उसमें ये भी था कि जो भाषाएं हैं वो लिमिटेड नहीं है। भारत आप जानते हैं विविधता का देश है, और विविधता इस प्रकार से कि जो एक स्थान पे सिर्फ एक ही भाषा नहीं है, उसी स्थान पे दूसरी भाषाएँ भी होती हैं, कई प्रकार की भाषा होती है। जैसे आप छत्तीसगढ़ को भी देख सकते हैं, यहाँ पे भी आपको कई भाषा बोलने वाले मिल जाएँगे। आपको ये फिक्स नहीं है कि कौन सी भाषा है। आप महाराष्ट्र चले गए, तमिलनाडु चले गए, वहाँ पे भी हिंदू बोलने वाले, तमिल बोलने वाले आपको मिलेंगे। महाराष्ट्र में मराठी बोलने वाले मिलेंगे, हिंदी अंग्रेजी बोलने वाले, अलग-अलग टाइप के लोग मिलेंगे। पूरे देश में यही स्ट्रक्चर है। तो ये बहुत बड़ी परेशानी थी कि किस प्रकार से राज्यों को बांटा जाए। तो राज्यों को बांटने के लिए बहुत हद तक, अर्थात अब सीमा तो बनानी पड़ेगी, क्योंकि पूरा देश एक साथ नहीं चल सकता, उसे टुकड़ों में तोड़ना पड़ेगा और फिर अलग-अलग राज्य अपनी कार्यप्रणाली करेंगे, अपना विकास करेंगे। क्योंकि छोटे संगठन जो होते हैं, अर्थात छोटे यूनिट्स जो होते हैं, राज्य की यूनिट है, तो वो अपना अधिक विकास कर पाते हैं। तो इसी को देखते हुए बहुत सारी परेशानियाँ इस प्रकार की थी। तो लोगों ने महसूस किया, साथ ही साथ जो नेता थे और जो देश के कार्य कर, मेन मेन कार्य करने वाले लोग थे, प्रधानमंत्री थे, मंत्रिपरिषद था, उन्होंने इस पर बहुत हद तक विचार किया कि ये जो है अलग-अलग तरीके की बातें होती है। इसके साथ में जो दक्षिण भारत में पोट्टी श्रीरामुलु जो थे, उन्होंने बहुत हद तक इसके लिए अपने प्रदेश को बनाने के लिए बहुत हद तक भाषाई तौर पे बात तो हो गई थी कि राज्य बनेंगे, लेकिन तब तेलुगु भाषी थे जो पोट्टी श्रीरामुलु थे, उन्होंने उन्नीस सौ बावन में अलग आंध्र प्रदेश के लिए आमरण अनशन करना प्रारंभ कर दिया और अंठावन दिनों तक आमरण अनशन करने के बाद उनकी मृत्यु हो गई। अब उनकी मृत्यु होने के बाद चूंकि बहुत हद तक मांग उठ रही थी, लोगों के मनोभाव से जुड़ा था, इसे आप देख सकते हैं कि बहुत हद तक लोगों का विचार इससे जुड़ा था कि हमारा प्रदेश बने। सभी क्षेत्र जो चाहते थे, बहुत सारे जो क्षेत्र थे वे भारत में विलय हो चुके थे, बहुत सारे जो अलग-अलग राज्य थे उनका विलय हो चुका था भारत में और भारत एक सिंगल यूनिट बन चुका था। तो अब यहाँ पे राज्यों को बांटना इसी कारण बहुत ज़्यादा दिक्कत हो रहा था, लोगों के मनोभाव से जुड़ा हुआ मामला था, तय करना आसान नहीं हो पा रहा था कि किस प्रकार से ये बांटा जाए, क्योंकि इस प्रकार के विचार लोगों के बीच थे। कई शहर ऐसे भी थे जैसे मुंबई जो था, वहाँ बहुत सारी भाषाएं बोलने वाले थे, तो अब इसे किधर डाला जाए, अर्थात किस राज्य में शामिल किया जाए, ये एक अपने आप में चैलेंज था। इसी प्रकार के बहुत सारे राज्य थे। साथ ही साथ जो सीमा होती है, जैसे हम चलना प्रारंभ करते हैं तो हम एक एक व्यक्ति से भी नहीं पूछ सकते आप कौन सी भाषा बोलते हैं, कौन सी भाषा बोलते हैं। जैसे हम अगर देखते हैं कि पूरा देश है, मान लीजिए आप किसी स्थान पे निकल गए और एक ये सड़क बना हुआ है, एक सड़क इधर बना हुआ है, एक सड़क इधर बना हुआ है, तो अगर इसको हमें राज्यों में बांटना है तो ये बहुत बड़ी चैलेंज ये है कि आप कैसे पता लगाएंगे कि ये एरिया जो है, वो हिंदी बोलता है, इतने लोग। ये जो है वो तमिल बोलते हैं। तो इस प्रकार से आइडेंटिफाई करना बहुत मुश्किल है, क्योंकि सीमाएँ ऐसी नहीं होती, सीमाएँ कुछ इस तरह की होती हैं, टेढ़ी मेढ़ी होती है, कुछ भाषा बोलने वाले कहीं मिलेंगे, कुछ भाषा बोलने वाले कहीं मिलेंगे, तो ये एक परेशानी हो जाती है। अब इस प्रकार की जो स्थितियाँ बनती है वो समझना बहुत ही मुश्किल हो जाता है। तो अब इन सभी परेशानियों के कारण राज्य पुनर्गठन आयोग बना और उसे राज्य पुनर्गठन इसलिए कहा जाता है कि चूंकि पहले राज्य बने हुए थे अंग्रेजों के शासनकाल में, अलग-अलग राज्य बने हुए थे, उनके आधार पे तो उनका पुनर्गठन किया गया, अर्थात उनकी जो सीमाएं हैं उन्हें फिर से निर्धारित किया गया। जो अगर हमें अपने देश का कामकाज चलाना है तो हम किस प्रकार से चलाएंगे, किस प्रकार से हम अपने देश को चलाएंगे और किस प्रकार से राज्यों को बांटेंगे। तो ये आयोग जो था इसने 1955 में अपनी रिपोर्ट दी। और इसके आधार पे फिर राज्यों का पुनर्गठन किया गया, राज्य बांटे गए। और चूंकि राज्य बने थे 1961 में, 55 में जो रिपोर्ट आया उसके आधार पे राज्य बनाए गए, बहुत सारे राज्य बने, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, पंजाब, राजस्थान, ये सारे बांट दिए गए। और इसके बाद भी लगातार इनका काम चलते रहा। क्योंकि हमने देखा है कि जो राज्यों का गठन है वो भी एक बार तो हो गया था, लेकिन साथ ही साथ समय-समय पर उसमें और भी परिवर्तन हुए और बहुत सारे राज्य भी जुड़े। उस समय पे इस प्रकार से बांट दिया गया था और इसी के कारण से प्रादेशिक भाषाओं के आधार पर भी राज्यों का गठन किया गया। और यहाँ पे राज्य बनने के बाद जिस प्रकार का विचार था कि यदि राज्य बन जाता है, भाषा के आधार पे बन जाता है तो लोगों के बीच वैमनस्य होगा, उस प्रकार की बातें नहीं आई। क्योंकि भारत जो है राष्ट्रीय एकता के सूत्र में बंधा हुआ था, तो राज्य बनने के बाद राष्ट्रीय एकता को बल मिला। अलग-अलग भाषा के बोलने वाले लोग अपने अपने आधार पे विकास करने के लिए समर्थ हो पाए। क्योंकि एक राज्य जैसे है वहाँ पे भाषा यदि एक है तो आपस में कामकाज जो करना है उनको, उनमें आसानी होती है और इस चीज़ को लोगों ने समझा था। और इसी के कारण से भाषाओं के आधार पर भी वर्गीकरण होने के बावजूद भी बहुत हद तक परेशानियां दूर हुई। और अभी जो वर्तमान में बहुत सारे और नए राज्य बने हैं जिनसे निरंतर विकास का मार्ग प्रशस्त हो रहा है। तो ये है राज्य पुनर्गठन आयोग के संबंध में। इसके अलावा चूंकि हमने देखा कि उस समय पे विकास के काम बहुत ज़्यादा नहीं हुए थे, तो चरणबद्ध विकास को ध्यान रखते हुए योजनाबद्ध विकास का मार्ग प्रशस्त किया गया।
अब ये योजनाबद्ध विकास क्या होता है? विकास तो हम जानते हैं, तरक्की करना, चीजों को अच्छा करना, लेकिन योजनाबद्ध इसलिए कहा जाता है कि योजना बनाई गई कि कैसे विकास होगा। अब जैसे कहीं पे हम विकास करना प्रारंभ करते हैं, जैसे कोई क्षेत्र है, अब हम यहाँ विकास करना चाहते हैं, तो हमें यह निर्धारित करना होगा कि इसकी प्रारंभिक आवश्यकता क्या है, यहाँ पे किस चीज को बढ़ावा देना चाहिए, खेती को बढ़ावा देना चाहिए, नलकूप खुदवाना चाहिए, फैक्ट्री लगानी चाहिए, क्या करना चाहिए। तो ये सब चीजें जो हैं, इसे देखते हुए सरकार ने एक प्रारूप तैयार किया और उसे कहा पंचवर्षीय योजना। क्योंकि जब देश आजाद हुआ था तो हमारे सामने बहुत सारी चुनौतियां थी, अलग-अलग तरह की चुनौतियां थी। तो इसे समझने के लिए सरकार ने यह प्रयास किया कि हम अपने हर पांच वर्ष की योजना बनाएं और उन योजनाओं में ये चीजें शामिल होंगी कि हम इन पांच वर्षों में क्या करना चाहते हैं। पूरी विस्तृत योजना बनाई गई। पंडित जवाहरलाल नेहरू जो थे, उन्होंने इस चीज को प्रस्तावित किया और इनके पक्षधर थे कि ठोस तरीके से विकास होना चाहिए, हमें योजना बनाकर विकास करना होगा, चूंकि हमारे साधन सीमित हैं, धन हमारा सीमित है, जो जमीनें हैं और अन्य प्रकार की चीजें हैं, चूंकि पूरा देश दूर दूर तक फैला हुआ था, तो पूरे देश का विकास करना है तो किस प्रकार से ऐसी योजना बनी जाए जिससे कि पूरे देश का विकास एक साथ हो सके। तो अब इसके लिए शासकीय और निजी दोनों क्षेत्रों को मिलकर काम करना था। तो जो योजना बनाई गई, पहली पंचवर्षीय योजना जो बनाई गई उन्नीस सौ इक्यावन से उन्नीस सौ छप्पन तक, और हमने देखा था कि इसी कार्यकाल में जमींदारी प्रथा की समाप्ति भी की गई थी, किसानों को समृद्ध किया गया था। तो ये ज्यादा जोर दिया गया कृषि पर, मुख्य टारगेट था कृषि। कृषि को यदि सुधारा जाए, उत्पादन यदि बढ़ाया जाए। अब कृषि सुधारने के लिए क्या चाहिए आपको? पानी। तो आपको नहर बनाने पड़ेंगे, बांध बनाने पड़ेंगे, ये व्यवस्थाएं आपको देनी पड़ेगी। कृषि बढ़ाना है तो आपको नहर चाहिए, बांध चाहिए, भूमि का सुधार होना है, क्योंकि इन सब चीजों से ही कृषि सुधार हो सकता है। तो उन्नीस सौ इक्यावन से छप्पन के बीच जो पहली पंचवर्षीय योजना है, पांच वर्षों की योजना बनाई गई और इस पांच वर्षों में प्रयास किया गया कि सबसे ज्यादा कृषि पर कार्य करना है, साथ ही साथ सामुदायिक विकास करना है।
सामुदायिक विकास का अर्थ होता है एक साथ सबका विकास करना, और इन चीजों पर ध्यान केंद्रित किया गया। भूमि सुधार की गति को बढ़ाना, चूंकि उस समय जमींदारी प्रथा का अंत किया गया, भूमि सुधार को बढ़ाया गया। साथ ही साथ अब यहां आप देख सकते हैं कि यदि कृषि होगा तो रासायनिक खादों की भी आवश्यकता होगी। और सबसे बड़ी बात, यदि कृषि आपने विकसित कर दिया तो गांव के लोग जो हैं जिनको बेरोजगारी, उस समय बहुत ज्यादा बेरोजगारी थी, तो बेरोजगारी दूर होगी। क्योंकि इस समय पे देश आजाद हुआ था, स्थितियां इसकी इस प्रकार से थी कि इन चीजों की बहुत आवश्यकता थी। तो पहला जो पंचवर्षीय योजना था उसमें कृषि को बहुत ज्यादा ध्यान दिया गया, कृषि पे बहुत सारा काम किया गया। अब कृषि पे तो बहुत ज्यादा काम कर लिया गया, अब इसके बाद जो दूसरी पंचवर्षीय योजना आई 1956 से 1961, कृषि उत्पाद तो बहुत ज्यादा अच्छे होने लग गए थे। इसके बाद फिर औद्योगिकीकरण पे ध्यान दिया गया, दूसरी पंचवर्षीय योजना। औद्योगिकीकरण से तात्पर्य है कि कल कारखानों की उत्पादन करना, लोहा, इस्पात, खनिज साधन तो हमारे पास बहुत हैं थे, तो अब इन खनिज साधनों का प्रयोग कैसे किया जाए कि लोगों का इससे अधिक से अधिक हित हो, लोगों को फायदा मिले। तो इसमें भारी उद्योग लगाए गए, अर्थात बड़े कारखाने खोलने के लिए योजनाएं बनाई गई जिससे लोहा, इस्पात, मशीन का निर्माण किया जाए और बहुत सारे लोगों को इसमें रोजगार दिया जाए। अब इसके कारण कई लोहे के कारखाने और अन्य प्रकार कारखाने के लिए, क्योंकि उस समय पे हमारी टेक्नोलॉजी इतनी ज़्यादा विकसित नहीं थी, तो दूसरे देशों से भी इसके लिए सहयोग लिया गया, जो विकसित राष्ट्र थे उनसे सहयोग लिया गया और इसके कारण से बड़े उद्योग, छोटे उद्योग और निजी उद्योग, उन सबसे सहायता लेकर औद्योगिकीकरण का कार्य पूरा किया गया, जिससे कृषि पर लोगों का जो मुख्य आधारिता है वो हटे और कुछ हद तक उद्योगों पर लोगों का भार आए, अर्थात लोगों को रोजगार मिले, लोगों का जीवन जीवनोपार्जन करने का रास्ता मिले। तो दूसरी योजना में इसे किया गया। तो कृषि पे बहुत हद तक निर्भरता लोगों की खत्म होने लगी, लोग कल कारखानों में काम करने लगे, कल कारखाने बढ़ गए और ऐसे क्षेत्रों में कल कारखाने लगाए गए जहां पे खनिज साधन थे। तो वहां खनिज साधन न सिर्फ यहाँ लोगों को काम मिलेगा बल्कि खनिज साधन में भी।
और ये रोजगार किनको मिलेंगे? स्थानीय लोगों को, जो वहाँ पे रहते हैं, वहाँ के निवासी हैं, जहाँ पे खनिज साधन है, जहाँ पे अधिक खनिज साधन है वहाँ पे कारखाने लग गए तो लोगों को अधिक से अधिक रोजगार के अवसर भी मिलने लगे। तो ये चरणबद्ध तरीके से पहले कृषि पे टारगेट हुआ, फिर औद्योगिकरण पे टारगेट हुआ, और इसी प्रकार से जो आने वाले समय की अलग अलग जो पंचवर्षीय योजनाएँ थी उसमें अलग अलग चीज़ों पे टारगेट किया गया। और इससे अधिक से अधिक ये प्रयास किया गया कि जो आम जनता है, जो ज़मीन से जुड़े लोग हैं, उन्हें फ़ायदा पहुंचाया जाए। क्योंकि योजनाबद्ध विकास से लोगों का विकास तो हुआ, लेकिन गरीबी बहुत हद तक दूर नहीं हो पाई, क्योंकि लोगों को जीवन साधन का तरीका तो मिल गया। तो धीरे धीरे और समय के साथ साथ जो योजनाएँ बाद में बनाई गई, चूँकि और जो पंचवर्षीय योजना बनाई गई उसमें इस चीज़ों का ध्यान दिया गया कि लोगों को समृद्ध किया जाए। देश तो कृषि और औद्योगिकरण से समृद्ध होना प्रारंभ हो गया था, तो समय के साथ साथ इस प्रकार की योजनाएँ बनाई गई और जो समाज में आर्थिक और सामाजिक विषमता है उसे भी दूर करने में इन चीज़ों से सहायता मिली। तो योजनाबद्ध विकास जो है आज़ादी के तुरंत बाद प्रारंभ कर दिया गया था और आज की जो स्थिति आप देख पाएंगे, जो पंचवर्षीय योजनाएं हैं और अन्य प्रकार की जो योजनाबद्ध तरीके से विकास किया गया, उसका बहुत सारा प्रभाव आज भी आप देख सकते हैं कि जो हमारा क्षेत्र है, अलग अलग क्षेत्र जो हैं बहुत हद तक समृद्ध हो पाए हैं इन सभी योजनाओं के कारण से। तो राजनीतिक संस्थाओं की कार्यप्रणाली में आज के लिए इतना ही बच्चों। आपसे अनुरोध है कि हमारे वीडियो को लाइक करिए, साथ ही साथ हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए, जिसका लिंक इस वीडियो के नीचे दिया गया है। सब्सक्राइब बटन बना है जिस पर क्लिक करेंगे और आप हमसे जुड़ जाएंगे और हम आपको इसी प्रकार जानकारियाँ देंगे जो आपसे जुड़ी है, आपके काम की है। तो आज के लिए इतना ही बच्चों, मैं P C VERMA आपसे विदा लेता हूँ। जल्दी आऊँगा एक नया वीडियो लेके, तो हमारे साथ जुड़े रहिए। तो आज के लिए इतने बच्चों, धन्यवाद, नमस्कार।